हरियाणा के पलवल में सर्वजातीय हिंदू महापंचायत, प्रशासन ने सिर्फ पांच सौ लोगों के शामिल होने की दी परमिशन।
दोपहर दो बजे तक ही महापंचायत की अनुमति, साथ ही इस दौरान कोई भी भड़काऊ भाषण नहीं दिया जाएगा।
महापंचायत पर प्रशासन के साथ लोगों की भी नजर। इकतीस जुलाई की अधूरी रही शोभा यात्रा को अट्ठाईस अगस्त को पूरा किया जाने का हो सकता है ऐलान।
मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रियंका गांधी, कमलनाथ और अरुण यादव पर केस दर्ज। शिवराज सरकार के खिलाफ पचास फीसदी कमीशन वाला लेटर वायरल पोस्ट करने का आरोप।
एम पी सरकार के मंत्री विश्वास सारंग का बयान, प्रियंका गांधी के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, झूठ की सीढ़ी पर चढ़कर सत्ता पाना चाहती है कांग्रेस पार्टी।
बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा का प्रियंका और कमलनाथ पर हमला, कहा झूठ नाथ साबित हुए कमलनाथ, सरकार को बदनाम करने की रची साजिश।
एफ आई आर दर्ज होने पर बोले कमलनाथ, भ्रष्टाचार के हजारों मामले हैं दर्ज, किन किन पर केस करेगी बी जे पी। मध्य प्रदेश की जनता ने कर लिया है तय, इस बार सत्ता से हो जाएगी शिवराज की विदाई।
प्रियंका पर एफ आई आर को कांग्रेस नेता जीतू पटवारी ने बताया लोकतंत्र की हत्या, कहा भ्रष्ट है शिवराज सरकार।
प्रियंका गांधी एफ आई आर मामले पर इंदौर सी पी का बयान, कहा शिकायत में लेटर फर्जी पाया गया है, फर्जी दस्तावेज को ट्विटर के जरिए रिट्वीट किया गया।
बी जे पी अध्यक्ष जे पी नड्डा के बंगाल दौरे का आज आखिरी दिन, कोलकाता में दक्षिणेश्वर मंदिर में की पूजा, पंचायत चुनाव के बी जे पी उम्मीदवारों से मुलाकात का कार्यक्रम।
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के वायनाड दौरे का आज दूसरा दिन है। जिला अस्पताल के कैंसर सेंटर में एच डी कनेक्शन का करेंगे उद्घाटन, एक स्कूल के ऑडिटोरियम की रखेंगे आधारशिला।
हर घर तिरंगा अभियान को लेकर देश का जोश हाई, पी एम मोदी ने की सोशल मीडिया पर डी पी बदलने की अपील।
अहमदाबाद में गृह मंत्री अमित शाह और सी एम भूपेंद्र पटेल ने लहराया तिरंगा, हर घर तिरंगा अभियान में हजारों लोग हुए शामिल।
हर घर तिरंगा अभियान पर बोले गृह मंत्री अमित शाह, कहा तिरंगा यात्रा अभियान सफल हो रहा है, आजादी के लिए लोगों ने बलिदान दिया है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुजरात के सरहदी इलाकों का किया दौरा, सुरक्षा व्यवस्था का भी लिया जायजा। हरामी नाले के निरीक्षण के बाद जवानों से मुलाकात की।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखनाथ मंदिर में राष्ट्रीय ध्वज फहराया, हर घर तिरंगा अभियान के तहत लगाया तिरंगा।
जयपुर में बी जे पी सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़ तिरंगा बाइक रैली में शामिल हुए। बी जे पी कार्यकर्ताओं के साथ निकाला निकाली गई ये रैली।
स्वतंत्रता दिवस को लेकर कश्मीर में तिरंगा रैली का आयोजन। रैली में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा शामिल हुए। आयोजित रैली में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए।
मध्य प्रदेश के छतरपुर में सड़कों पर शान से निकाली गई तिरंगा रैली, बड़ी तादाद में हाथों में झंडा लेकर भक्ति गीतों में सराबोर लोग दिखाई दिए।
दिल्ली में जोरों पर स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां। राजधानी में आज हुआ फुल ड्रेस रिहर्सल। इस दौरान कई रास्ते बंद, कई रूट्स में बदलाव। पुलिस ने की नियमों के पालन करने की अपील।
स्वतंत्रता दिवस को देखते हुए दिल्ली में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। दिल्ली के I T O पर चप्पे चप्पे पर तैनात सुरक्षा कर्मी, हर गतिविधि पर रखी जा रही है पैनी नजर।
यू पी के कानपुर में आजादी के अमृत महोत्सव पर लगाई गई हथियारों की प्रदर्शनी। आयोजकों को मिले आठ हजार करोड़ के ऑर्डर्स। अठारह अगस्त को लॉन्च होगी रिवॉल्वर प्रबल।
एन सी पी अध्यक्ष शरद पवार और अजीत पवार की पुणे में फिर हुई मुलाकात। शरद पवार के करीबी अतुल चौराडिया के घर पर मिले दोनों ही नेता। मुलाकात के दौरान जयंत पाटिल भी वहां मौजूद रहे।
आज सोलापुर में मंच साझा करेंगे शरद पवार और महाराष्ट्र के डेप्यूटी सी एम देवेंद्र फडणवीस। पूर्व एम एल ए गणपत राव देशमुख स्मारक का करेंगे अनावरण। जयंत पाटिल भी होंगे मौजूद।
शरद पवार और अजीत पवार की मुलाकात पर बोले संजय राउत, कहा जब नवाज शरीफ और मोदी मिल सकते हैं तो पवार और अजीत क्यों नहीं मिल सकते।
कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे आज छत्तीसगढ़ का चुनावी दौरा करेंगे। जांजगीर जिले में कांग्रेस के भरोसे का सम्मेलन कार्यक्रम में शामिल होंगे।
निषाद पार्टी के अध्यक्ष और यू पी मंत्री संजय निषाद ने किया दावा, यू पी की सभी अस्सी लोकसभा सीटों पर होगी एन डी ए की जीत, तीन सौ तीस से ज्यादा सीटें जीतकर केंद्र में फिर बनेगी सरकार।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के गुजरात दौरे का आज तीसरा दिन। अहमदाबाद में कई परियोजनाओं का शिलान्यास। गांधीनगर में बहुचर माता मंदिर में पूजा और दर्शन भी करेंगे।
तमिलनाडु के मंत्री सेंथिल बालाजी को पच्चीस अगस्त तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। ई डी के रिमांड खत्म होने के बाद हुई कोर्ट में पेशी, नौकरी के बदले नकदी घोटाले के सिलसिले में हुई थी गिरफ्तारी। यू पी के गोरखपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लगाया जनता दरबार, लोगों की समस्याओं को सुना।
मौसम विभाग ने जारी किया उत्तराखंड के लिए हाई अलर्ट। चौदह अगस्त के लिए रेड अलर्ट जारी। पहाड़ों पर हो सकती है भारी बारिश।
हिमाचल के मंडी में भारी बरसात से बाढ़ जैसे हालात, सड़कों पर भरा पानी, गाड़ियों की आवाजाही में लोगों को परेशानी।
हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में देर रात हुई भारी बारिश। शिमला धर्मशाला सड़क मार्ग लैंडस्लाइड की वजह से बंद।
हिमाचल प्रदेश के शिमला में भारी बरसात के साथ लैंडस्लाइड की घटनाएं, पेड़ गिरने और मलबा आने से सड़क बंद हुआ।
हिमाचल प्रदेश के मंडी में मानसून की बारिश बनी मुसीबत। बारिश की वजह से उफान पर बह रही नदी, दहशत में जीने को मजबूर है नदी किनारे पर बसे लोग।
पटना के मेदांता अस्पताल की नर्स सरेराह हत्या नर्स की की गई है। पति ने ही चाकू गोद कर उतारा मौत के घाट। वारदात के पीछे बताई जा रही है पारिवारिक वजह।
पटना में नर्स हत्याकांड से ठीक पहले और बाद की तस्वीरें सामने आई। नर्स का पीछा करते हुए नजर आया आरोपी। वारदात के बाद आराम से चलते बना नर्स का पति।
यू पी के बांदा में तेज रफ्तार ट्रक सड़क किनारे बनी झुग्गी में घुसी एक बच्ची और एक महिला की मौत, एक महिला गंभीर रूप से घायल।
दिल्ली के किंग्सवे कैंप में हर्षल लेन रोड लाइट पर कार में लगी आग, बीच रोड में जली कार, समय रहते गाड़ी से बाहर आए कार सवार लोग।
यू पी के प्रयागराज में पुलिस एनकाउंटर में गोली लगने से घायल दो बदमाश, लूट में शामिल चार बदमाश गिरफ्तार।
जालंधर के करतारपुर में बोरवेल में फंसा कर्मचारी, साठ फीट गहरे बोरवेल में कर्मचारी को निकालने की कोशिश लगातार जारी।
भारी बारिश की वजह से फसल बर्बाद। बिहार के पटना में प्याज की डिमांड के मुकाबले सप्लाई कम होने से बढ़ रहे हैं दाम।
छत्तीसगढ़ के दुर्ग में महाराष्ट्र के नासिक से आ रहा प्याज, एक हफ्ते से बढ़ रहे हैं प्याज के दाम, आगे और बढ़ने की आशंका।
छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में भूकंप के झटके, भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव छह दर्ज की गई है। भूकंप का केंद्र रहा कोरबा पश्चिम।